केर रागुल और मुहमर रिजवान के बीच एक बड़ी ड़लाई देखनों मिली। जी यां, जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच सबसे बड़ी स्टेडियम नरेन मोदी स्टेडियम में मुकाबला खिला गया। जिसमें एक बाक्या ने सभी को हैरान कही दिया। जब पाकिस्तान के बल्ले बाजी चल रही थी और में रविन जड़ीरा गिंद बाजी करा रहे थे। तबी रविन जड़ीरा ने मुहमर रिजवान को बॉल डाली जिस पर वे आउट हो गए लेकिन तबी उन्होंने रिव्यू ले लिया। वही जब एमपार ने चेक किया तो साब पता चल रहा था कि बॉल बिक्टो से काभी दूँच जा रही थी और थेड़ा एमपार ने नोट आट करा दिया। रिजवान के राहूल से यह कहते हुए दिखे कि मैं आउट नहीं था फिर भी एमपार ने आउट क्यों दे दिया। इस मामले पर दोनों के बीच काभी लंबे समय तक बाचित होती रही।